24 घंटे की लुका छिपी के बाद आखिरकार टीएमसी का पूर्व नेता Shahjahan Sheikh CBI की कस्टडी में आ गया। तस्वीर देखिए, आज बंगाल की सीआईडी टीम के पास Shahjahan Sheikh की कस्टडी को सुरक्षित रखने की कोई दलील ही नहीं बच पाई। आज लगातार दूसरे दिन जब हाईकोर्ट ने जबरदस्त फटकार लगाई तो सीआईडी की टीम ने बिना आनाकानी के सारी प्रक्रिया का पालन करते हुए Shahjahan Sheikh को CBI को सौंप दिया, क्योंकि कुछ बचा ही नहीं। क्या करते भाई, सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली, हाईकोर्ट ने आज फिर रगड़ दिया। अब आपको पहले दो तस्वीरें दिखाता हूं। एक तस्वीर तब की है जब Shahjahan Sheikh बंगाल पुलिस की कस्टडी में था, तब देखिए कैसे चौड़े में अकड़ से घूम रहा था। और एक तस्वीर आज की है जब CBI की गिरफ्त में आया है, तब उसका चेहरा देखिए कैसे उतरा हुआ है, कैसे भीगी बिल्ली बन के बीच में बैठा हुआ है। यह आपको फर्क बता देगा कि बंगाल पुलिस को लेकर इतने गंभीर आरोप क्यों लग रहे हैं, क्यों हाईकोर्ट तक को कहना पड़ा कि बंगाल पुलिस जो है वो पक्षपातपूर्ण कार्रवाई कर रही है। आपको तस्वीर में दिख रहा है भाई, बंगाल पुलिस की कस्टडी में देखिए कैसे चल रहा है ये हीरो बनकर, और CBI की गिरफ्त में आते कैसे चुपचाप बीच में बैठा हुआ है, कैमरे की तरफ देख भी नहीं रहा। उस वक्त विक्ट्री साइन बना रहा था जब पुलिस के पास था, CBI के पास आया तब भाई ने भी विक्ट्री साइन नहीं बनाया। Shahjahan Sheikh की कस्टडी आज CBI को सौंपने से पहले उसका मेडिकल चेकअप कराया गया। किसी आरोपी की कस्टडी देने से पहले मेडिकल चेकअप कराना होता ही है। जब Shahjahan Sheikh को CBI अपनी कस्टडी में ले गई तो उस वक्त वहां क्या माहौल था, एक बार उस पर एक रिपोर्ट देखिए, फिर आपको बताऊंगा कि कैसे Shahjahan Sheikh पर कल से आज तक लुका छिपी का खेल चला और क्या क्या हुआ।
तस्वीरों में दिखा रही है, ये देखिए आप, Sheikh Shahjahan यहाँ पर इसी गाड़ी में अभी अभी जो है CBI ने अपने कस्टडी में लिया है। तस्वीरों में दिखा रहे किस तरह इसी गाड़ी में जो है यहाँ पर लेकर जा रहे हैं CBI ऑफिशियल्स, और कई घंटों के बाद जो है मेडिकल कराया गया और उसके बाद फाइनली Shahjahan Sheikh को अभी अभी जो है CBI ने अपने कस्टडी में ले लिया।
Shahjahan Sheikh को अपनी गिरफ्त में लेने के लिए CBI की टीम आज शाम 4 बजे से पहले ही कोलकाता में सीआईडी हेडक्वार्टर पहुंच गई, क्योंकि हाईकोर्ट ने शाम 4:15 तक Shahjahan Sheikh को हैंडओवर करने का टाइम तय कर दिया था। लेकिन हाईकोर्ट की डेडलाइन भी आज मिस हो गई। CBI की टीम को Shahjahan Sheikh की कस्टडी लेने में तब भी कि जब कोर्ट रगड़ रहा है तब भी शाम के करीब 7 बज गए। Shahjahan Sheikh CBI की कस्टडी में आ चुका है, लेकिन यह कस्टडी मिलने के पीछे एक लंबी लड़ाई लड़ी गई। Shahjahan Sheikh को लेकर पिछले 24 घंटे में दिल्ली से लेकर Calcutta High Court से लेकर सुप्रीम कोर्ट और बंगाल सरकार से लेकर ईडी CBI के बीच जो खींचतान चली, उसकी कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। एक आरोपी के लिए कस्टडी के लिए कैसे मारामारी मची है, कैसे एक राज्य सरकार ने हाईकोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक पूरी ताकत झोंक दी, इसकी कहानी देश के उस आम नागरिक को जरूर जाननी चाहिए जिसके लिए इंसाफ सिर्फ तारीखों में फंसकर रह जाता है। आप देखिए, इस देश में जहां आम नागरिक को कोर्ट की दहलीज तक पहुंचने में सालों लग जाते हैं, वहां एक आरोपी को कस्टडी से सुरक्षित करने के लिए कैसे 24 घंटे में एक राज्य सरकार महंगे से महंगा वकील करके दिल्ली से कलकत्ता की दूरी नाप देती है। Shahjahan Sheikh की कस्टडी को लेकर पिछले 24 घंटे में जो जो हुआ वो आपको हैरान कर देगा बॉस। और ये वो नेता है जिसको इन्होंने कथित तौर पर पार्टी से निकाल दिया है, लेकिन सीबीआई के हाथ ना लग जाए उसके लिए देखिए क्या क्या हुआ। इस खींचतान की शुरुआत कल दोपहर से हुई जब हाईकोर्ट ने सीबीआई को शाम 4:30 बजे तक Shahjahan Sheikh की कस्टडी बंगाल पुलिस से लेने के लिए कह दिया। इससे पहले cbishahjahansheikh तक पहुंचती बंगाल सरकार बिजली की गति से सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई और मामले की जल्द सुनवाई की अपील कर डाली, लेकिन कल कोई बात नहीं बनी। इसी बीच कोलकाता में सीआईडी हेडक्वार्टर में 2 घंटे इंतजार करने के बाद शाम 7:30 बजे तक सीबीआई बिना Shahjahan Sheikh की कस्टडी लिए खाली हाथ वापस लौट गई। कल शाम को ही ईडी भी बिजली की रफ्तार से फिर से हाईकोर्ट गई और बताया कि कोर्ट के आदेश के बावजूद सीबीआई को Shahjahan Sheikh की कस्टडी नहीं मिली। यह तो कल तक की कहानी थी। इसके बाद आज सुबह जो भागम भाग मची है वो भी सुनिए। ममता सरकार यह जानती थी कि हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद उसकी पुलिस ने Shahjahan Sheikh की कस्टडी नहीं दी तो उस पर हाईकोर्ट की अवमानना की कार्रवाई हो सकती है। इसलिए आज सुबह 11 बजे बंगाल की सरकार फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। सुबह 11:15 बजे सुप्रीम कोर्ट ने बंगाल सरकार की जल्द सुनवाई की अपील को ठुकरा दिया और कहा कि वो मामले को बाद में सुने। इतना क्या अर्जेंट है बॉस कि एकदम अभी सुन लें, तो उन्होंने नहीं सुना, तो वहां फजीहत हुई ममता सरकार की। फिर इस बीच दोपहर 1 बजे ईडी पश्चिम बंगाल की पुलिस के खिलाफ अपनी अर्जी लेकर Calcutta High Court पहुंच गई। 2:20 पर हाईकोर्ट ने फिर से आदेश दिया कि Shahjahan Sheikh की कस्टडी सीबीआई को दे दी जाए, तो वहां डबल फजीहत हुई। आप देखिए, कल से लेकर आज तक Shahjahan Sheikh को लेकर 2 बार सुप्रीम कोर्ट और 2 बार हाईकोर्ट में मामला पहुंचा। कभी ममता सरकार इधर से उधर कोर्ट में दौड़ी, कभी ईडी सीबीआई इधर से उधर गए। और किसके लिए ये सब? उस आरोपी के लिए जिस पर इतने गंभीर आरोप महिलाओं ने लगाए। अब यह सब देखकर तो आम आदमी यही सोचेगा ना भाई कि हम इंसाफ के लिए हांफ जाते हैं और यहां राज्य की सरकार एक आरोपी के लिए जबरदस्त दौड़ लगा रही है। खैर, अब Shahjahan Sheikh को लेकर ममता सरकार को ज्यादा भागदौड़ नहीं करनी होगी, क्योंकि अब वो सीबीआई के शिकंजे में आ चुका है। सीबीआई को Shahjahan Sheikh की कस्टडी मिलने का मतलब क्या है यह भी समझिए। अब तक बंगाल पुलिस की कस्टडी में Shahjahan Sheikh को जो वीआईपी ट्रीटमेंट मिलने की आशंका जताई जा रही थी वो अब खत्म हो गई।
बंगाल पुलिस की कस्टडी में शाहजहां शेख जैसे तेवर दिखा रहा था, वो तेवर CBI के सामने दिखा नहीं पाएगा। बंगाल में तो शाहजहां शेख रूलिंग पार्टी से जुड़ा था, Sandeshkhali में उसका अलग रसूख था, लेकिन CBI के सामने उसका कोई रसूख नहीं टिकेगा। CBI से ईडी टीम पर हमले के मामले में एफआईआर दर्ज करके 3 केस में जांच शुरू कर चुकी है। शाहजहां शेख के CBI के रडार पर आने से Sandeshkhali की उन महिलाओं को भी ताकत मिलेगी जो अब तक इस डर में है कि बंगाल पुलिस की गिरफ्त में तो शाहजहां शेख का कुछ नहीं बिगड़ने वाला। अब उनमें कॉन्फिडेंस आएगा। बंगाल पुलिस ने कल सुप्रीम कोर्ट का हवाला देकर शाहजहां शेख को CBI की कस्टडी नहीं दी, लेकिन आज Calcutta High Court में बंगाल पुलिस की यह दलील भी धरी की धरी रह गई। आज लगातार दूसरे दिन शाहजहां शेख पर ममता सरकार की हाईकोर्ट में फजीहत हुई। ईडी ने Calcutta High Court को बताया कि सर देखिए ना, आपके आदेश के बावजूद शाहजहां शेख को नहीं सौंपा इन लोगों ने। CBI की तरफ से बताया गया कि सीआईडी के डीआईजी ने उन्हें सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने तक इंतजार करने के लिए कहा है। यह कोई तर्क हुआ? यह कहा उन्होंने कोर्ट में। इस बात पर हाईकोर्ट ने साफ कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट के पास मामला लंबित होने का मतलब नहीं है कि हाईकोर्ट के आदेश का पालन ना हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब तक इस मामले में कोई अंतरिम रोक तो लगाई नहीं थी। सारे पक्षों की दलील सुनने के बाद Calcutta High Court ने ऑर्डर दिया कि शाम में 4:30 बजे तक ये शाहजहां शेख को ना CBI को दे दो। इस पर ईडी को हाईकोर्ट से अपील करनी पड़ी कि शाहजहां शेख को हैंडओवर करने का टाइम थोड़ा और पहले कर दीजिए, ताकि अगर आज भी वो शाहजहां शेख को हैंडओवर नहीं करते हैं तो कम से कम दोबारा कोर्ट आने का टाइम तो रहे। इसके बाद Calcutta High Court ने शाहजहां शेख को हैंडओवर करने का समय 4:30 से घटाकर 4:15 कर दिया। आप देख रहे हैं, जांच एजेंसियों को आज भी यह भरोसा नहीं था कि बंगाल पुलिस शाहजहां शेख को हैंडओवर देगी। इतना ही नहीं, कोर्ट ने भी इस बात को माना कि हो सकता है कि बंगाल पुलिस शाहजहां शेख को का हैंडओवर ना करे, और इसलिए कोर्ट ने ईडी की अपील को माना और हैंडओवर का टाइम 15 मिनट पहले कर दिया। हाईकोर्ट ने सीआईडी के अधिकारियों के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई का नोटिस जारी किया। भाई हाईकोर्ट ने कहा तुमने दिया नहीं तो हो गया अवमानना का नोटिस। 2 हफ्ते में उन्हें यह बताने के लिए कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश का पालन क्यों नहीं किया जी तुमने। मतलब ममता सरकार, उसके अधिकारी, सबकी फजीहत पे फजीहत हुई। किस आदमी के लिए? इस एक आदमी के लिए जिस पर इतने गंभीर आरोप महिलाओं ने लगाए हैं कि ये उनके साथ गलत काम कर रहा था। इससे पहले कल भी Calcutta High Court ने शाहजहां शेख को लेकर ऐसी ऐसी टिप्पणी की थी जो किसी भी सरकार के लिए बड़ी फजीहत है। ऐसी ऐसी बातें हाईकोर्ट ने कही कि अगर किसी बीजेपी शासित राज्य के लिए कह देता, कहीं वहां का कोर्ट या योगी सरकार के लिए कह देता, तो ये एजेंडाधारी छाती पीट लेते कि अभी इस्तीफा कराओ, लेकिन ममता सरकार से कोई इस्तीफा नहीं मांग रहा। आप सुनिए हाईकोर्ट ने कल क्या कहा। हाईकोर्ट ने शाहजहां शेख के खिलाफ जो बंगाल पुलिस की एफआईआर दर्ज थी उसमें गलतियां पाई। भाई कोर्ट ने माना कि ईडी टीम पर हुए हमले के मामले में कई धाराएं शाहजहां शेख के खिलाफ एफआईआर में डाली ही नहीं गई।
कोर्ट ने यह भी माना कि ईडी के अधिकारियों पर हुए हमले को बंगाल पुलिस ने बड़े हल्के में लिया है। कोर्ट ने कहा कि Shahjahan Sheikh को बचाने के लिए जांच में जानबूझकर देरी की गई है, हाईकोर्ट बोल रहा है। हाईकोर्ट ने यह भी कहा कि Shahjahan Sheikh एक प्रभावशाली आदमी है जिसके संबंध सत्ताधारी पार्टी के शक्तिशाली लोगों से हैं। राज्य की पुलिस ने आरोपियों को बचाने के लिए हर संभव कोशिश की। कोर्ट ने यह माना कि अगर उसे राज्य की पुलिस के साथ रहने दिया गया तो वह जांच को प्रभावित कर सकता है। कोर्ट ने यहां तक कहा कि बंगाल पुलिस का रवैया पक्षपातपूर्ण रहा है। इतना कुछ कहा जा रहा है एक राज्य की सरकार के लिए, ऐसे मामले में जिसमें महिलाओं ने गंभीर आरोप लगाए हैं, और फिर भी आप देखिए इंडी गठबंधन के लोग चुप बैठे हैं। महिलाओं की इज्जत उनकी नजर में तभी है जब वो बीजेपी शासित राज्य में कुछ हो जाए उनके साथ। मोदी को हराने के नाम पर बंगाल में कुछ हो जाए तो सब मुंह घुमा लो। Shahjahan Sheikh को लेकर ममता सरकार को उम्मीद थी कि सुप्रीम कोर्ट से उसे राहत मिलेगी, लेकिन वहां भी झटका लगा। आज सुबह पश्चिम बंगाल की तरफ से वकील अभिषेक मनु सिंघवी सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, और ये कोई छोटे मोटे वकील नहीं है, मोटी रकम लेते हैं एक एक सुनवाई की। Shahjahan Sheikh की कस्टडी ना देनी पड़े उसके लिए अभिषेक मनु सिंघवी वकील रखेगा। Shahjahan Sheikh पर हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जल्द सुनवाई की इन्होंने मांग की। अभिषेक मनु सिंघवी ने दलील दी कि जल्द सुनवाई की जाए, नहीं तो राज्य सरकार को हाईकोर्ट के आदेश के अवमानना का सामना करना होगा। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चीफ जस्टिस के पास चले जाइए, वो मामले को जल्द सुनना होगा तो फैसला लेंगे। यानी बंगाल को सुप्रीम कोर्ट से जिस तुरंत राहत की उम्मीद थी वो नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट ने जल्द सुनवाई से इनकार कर दिया। लेकिन बॉस, ये सारी चीजें देश देख रहा है। नेताओं की ईमानदारी कितनी है महिलाओं के इज्जत को लेकर। आप देखिए लेटेस्ट तस्वीर आ गई है, इसका चेहरा उतरा हुआ देखिए। ये इसको अब सीबीआई मेडिकल चेकअप के लिए ले जा रही है। उसकी तस्वीरें देखिए आप। इस आदमी को पता लग गया है कि अब ये सीबीआई के पास है, बंगाल पुलिस के पास नहीं। चेहरा देखिए इसका। और वो दूसरी तस्वीर देखिए कैसे रौले में चलता था। आज देखिए चेहरे पर हवाइयां उड़ी हुई है। आज क्यों नहीं विक्ट्री साइन बना रहा है जब सीबीआई के हाथ लगा है? क्योंकि तब तो रौला था कि मैं बंगाल पुलिस के पास हूं, मुझे क्या होगा। अब देखिए इसकी तस्वीर, यही तस्वीर बता रही है कि ये आदमी जो है ना सीबीआई के पास जाकर घबराया हुआ। देखिए अब दोनों तस्वीर साथ में, इधर का चेहरा और उधर का चेहरा देखिए। यही बंगाल का असली चेहरा आपको बता रहा है।